सो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करता हूं SSC98 के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम हम देखने वाले हैं स्टैटिक जीके का वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो रहेगा टेम्पल से रिलेटेड। ठीक है, आपको पता है कि जितने भी इम्पोर्टेंट टेम्पल हैं उनसे रिलेटेड हर एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये स्टैटिक जीके सीरीज़ का चैप्टर नंबर फाइव में कवर करने वाला हूँ। तो इस टॉपिक से जितने भी अभी तक एग्जाम में पूछे जा चुके हैं क्वेश्चन उन सभी को इस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक है, और टोटल में थर्टी प्लस थर्टी फाइव प्लस ऐसे क्वेश्चंस करवाऊंगा जो कि बार बार रिपीट होते हैं। तो ये आपके वाली आने वाली किसी भी एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है और आपको हमारे पुराने वीडियो अगर देखना है तो ऊपर दिए गए आई लिंक आई लिंक या डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से जाके ज़रूर देखिएगा। तो चलिए फ़िलहाल शुरू करते हैं इस वीडियो की। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि भगवान शिव के तीन मुखों का प्रतिनिधित्व करने वाली सात मीटर ऊंची सदाशिव गुफा में पाई जाती है। तो सात मीटर ऊंची जो मूर्ति है सदाशिव गुफा में पाई जाती है। तो किस गुफा में पाई जाती है दोस्तों? तो याद रखना एलिफेंटा की गुफा में पाई जाती है भगवान शिव की सात मीटर ऊंची मूर्ति। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन गंधार कला शैली का प्रतिनिधित्व करता है? तो कौन गंधार कला शैली का प्रतिनिधित्व करता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा बामियान बुद्ध। बामियान बुद्ध इसका सही आंसर होगा option number A. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री है कि निम्न में से भारत में मंदिर स्थापत्य कला की तीन प्रमुख परंपरागत शैलियाँ कौन सी थी? तो वह कौन सी परंपरागत शैलियाँ हो सकती है आपके अकॉर्डिंग? तो तीन शैली याद रखना, नागर, वेसर एवं द्रविड़ शैली। ये तीनों शैली इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सबरीमाला श्री धर्म संस्था मंदिर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है सबरीमाला? तो इसका करेक्ट आंसर होगा केरल। इसे भी स्टार लीजिए लगा लीजिए, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, रिपीट होता है। ठीक है, और वीडियो पसंद आता हो तो प्लीज़ लाइक करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किस शहर या केंद्र शासित प्रदेश में हजरत निजामुद्दीन औलिया महबूब ए इलाही दरगाह स्थित है? तो महबूब ए इलाही जो दरगाह है दोस्तों ये स्थित है नई दिल्ली में। ये तो आई थिंक आपको पता होना चाहिए, ये भी रिपीट होता है एग्जाम, इसे भी स्टार लगा लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि गंधार कला शैली निम्न में से किस यूरोपीय देश की कला से प्रभावित थी? गंधार कला शैली किस यूरोपीय देश की कला से प्रभावित थी?
तो याद रखना यूनान देश की कला से प्रभावित थी कौन? गंधार कला शैली। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ईंटों और काले संगमरमर से बनी कदम रसूल मस्जिद कहाँ स्थित है? तो ईंट एवं काले संगमरमर से जो बनी है कदम रसूल मस्जिद, ये स्थित है दोस्तों गौर में। कहाँ पर? गौर। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हर मंदिर साहिब, जिसे स्वर्ण मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, कहाँ स्थित है? तो इसे तो बताने की ज़रूरत नहीं है, ये तो आपको पता होगा, अमृतसर इसका सही आंसर होगा, जो कि गोल्डन टेम्पल के लिए काफ़ी फेमस है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन कि महाबलीपुरम में पंचरथों का निर्माण किस राजवंश ने करवाया था? तो महाबलीपुरम में जो पंचरथ का निर्माण करवाया था, यह करवाया था पल्लव वंश ने। किसने करवाया था? पल्लव वंश ने। नेक्स्ट देखते हैं कि निम्नलिखित मठों में से कौन सा मठ सिक्किम में स्थित है? तो निम्नलिखित मठों में से कौन सा मठ सिक्किम में स्थित है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा रूमटेक। क्या होगा करेक्ट आंसर? रूमटेक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बिरजा मंदिर, राजरानी मंदिर और समलेश्वरी मंदिर सभी में स्थित है। तो बिरजा मंदिर, राजरानी मंदिर और समलेश्वरी मंदिर जो तीनों है, ये दोस्तों याद रखना तीनों ओडिशा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? ओडिशा। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ कि भगवा सॉरी भारत के किस भाग में जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर स्थित है? इससे भी स्टार लगा लीजिए। हाल ही में एसएससी सीजीएल के एग्जाम में भी पूछा गया है और ऑलरेडी देखिए सीएचएसएल के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। तो जो दिलवाड़ा मंदिर है ये स्थित है दोस्तों माउंट आबू राजस्थान में। कहाँ पर? माउंट आबू राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खजुराहो के मंदिर किस राज्य में स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट और काफ़ी बार रिपीट होने वाला सवाल। तो खजुराहो के मंदिर स्थित है मध्य प्रदेश में। कहाँ पर? मध्य प्रदेश। अगला सवाल की ओर बढ़ते हैं कि मशहूर लिंगराज मंदिर किस शहर में स्थित है? जो लिंगराज मंदिर है ये किस शहर में स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा भुवनेश्वर, उड़ीसा। ठीक है, तो याद रखना लिंगराज मंदिर कहाँ है? भुवनेश्वर, उड़ीसा में। नेक्स्ट सवाल है कि भारत में तट मंदिर कहाँ स्थित है? भारत में तट मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दोस्तों महाबलीपुरम। इसका राइट आंसर होगा महाबलीपुरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि पंचायत शैली किससे संबंधित है?
तो पढ़िए चार ऑप्शन और बताइए खुद से क्वेश्चन की क्या आंसर होगा। पंचायतन शैली किससे संबंधित है? तो यह मंदिर की वास्तुकला से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। किससे संबंधित है? मंदिर की वास्तुकला से। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि गुप्त काल का प्रसिद्ध दस अवतार मंदिर, जिसे उत्तर भारत के प्राचीनतम पंचायतन मंदिर में से एक माना जाता है, यह कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो दस अवतार जो मंदिर है ये स्थित दोस्तों देवगढ़ में। कहाँ पर? देवगढ़, याद रखना इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा मंदिर आठवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान नहीं बनाया गया था? कौन सा मंदिर आठवीं शताब्दी ईस्वी के दौरान नहीं बनाया गया था? तो बृहदेश्वर मंदिर जो कि तंजावुर में है, ये आठवीं शताब्दी के दौरान नहीं बनाया गया था। याद रखना ऑप्शन नंबर बीस इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत के किस शहर में भगवान ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर स्थित है? तो किस शहर में भगवान ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा पुष्कर, पुष्कर मंदिर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि तमिलनाडु में स्थित कपालेश्वर मंदिर किस भारतीय देवता को समर्पित है? जो कपालेश्वर मंदिर है ये किस भारतीय देवता को समर्पित है? तो ये समर्पित है भगवान शिव को। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि किस वंश के शासकों द्वारा कोणार्क मंदिर का निर्माण कराया गया? किस वंश के शासकों द्वारा कोणार्क मंदिर का निर्माण कराया गया? तो याद रखना इसका सही आंसर होगा पूर्वी गंग गंग वंश के द्वारा, ठीक है। पूर्वी गंग वंश याद रखना पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस मंदिर के पास चारुपल्लम विलेज ऑफ क्लाइन स्थित है? तो विलेज ऑफ क्लाइन जो स्थित है ये स्थित है राजराजेश्वर मंदिर, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सोमनाथ मंदिर किस राज्य के तट पर स्थित है? सोमनाथ मंदिर किस राज्य के तट पर स्थित है? तो यह गुजरात राज्य के तट पर स्थित है दोस्तों सोमनाथ मंदिर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन कि प्रसिद्ध सिंहेश्वर मंदिर, जो सिंहेश्वर मंदिर है बिहार राज्य में कहाँ स्थित है? ये भी पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। तो जो सिंहेश्वर सिंहेश्वर मंदिर है ये बिहार के मधेपुरा में स्थित है, ठीक है, इसे भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि मीनाक्षी मंदिर कहाँ अवस्थित है?
तो मीनाक्षी मंदिर मदुरै में स्थित है, ये तो आई थिंक आपको पता होना चाहिए, पूछा जाता है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि अंगकोर वाट मंदिर में स्थापित मूर्तियां हैं। तो अंगकोर वाट मंदिर में जो स्थापित मूर्ति है वह किसकी है? तो हिंदू देवताओं की, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि होयसलेश्वर मंदिर निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो होयसलेश्वर जो मंदिर है ये मंदिर स्थित है कर्नाटक में। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंदरिया, कंदारिया महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो कंदरिया महादेव मंदिर जो स्थित है ये स्थित है खजुराहो में, एमपी में, ठीक है, मध्य प्रदेश में। अगला सवाल कि निम्नलिखित में से कौन सा शहर स्वामीनारायण अक्षरधाम मंदिर के लिए प्रसिद्ध है? बताइए खुद से आप, इसका क्या होगा करेक्ट आंसर? तो स्वामीनारायण का मंदिर जो है अक्षरधाम मंदिर, ये है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन कि दक्षिण भारत का ज्ञान सरस्वती मंदिर कहाँ स्थित है? तो ज्ञान सरस्वती मंदिर जो स्थित है ये स्थित है बसर में। तो ऑप्शन नंबर है यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा बसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में सौर मंदिर कहाँ स्थित है? भारत में सौर मंदिर कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है महाबलीपुरम में। कहाँ पर? महाबलीपुरम में स्थित है सौर मंदिर। नेक्स्ट सवाल है कि फोडोंग मठ कहाँ स्थित है? फोडोंग मठ, तो फोडोंग मठ स्थित है दोस्तों सिक्किम में। कहाँ पर? सिक्किम में। तो हमारा यहाँ ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि धर्मराज रथ या युधिष्ठिर रथ, भीम रथ, अर्जुन रथ और नकुल सहदेव रथ महाबलीपुरम में पंच रथों में से चार है, पांचवें रथ का नाम बताइए। तो यहाँ पर आपको चार रथ दिए हैं, आपको पांचवें रथ का नाम बताना है। तो पांचवा रथ कौन सा हो सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा द्रौपदी रथ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि निम्नलिखित में से किस मंदिर में पंचायतन शैली की वास्तुकला है? किस मंदिर में पंचायतन शैली की वास्तुकला है? तो किस मंदिर में है? तो इसका राइट आंसर होगा दस, दस अवतार मंदिर। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा दस अवतार मंदिर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थान हेमिस मठ के सर्वाधिक समीप है? कौन सा स्थान हेमिस मठ के सर्वाधिक समीप है?
तो इसका करेक्ट आंसर होगा लेह, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट सवाल है कि बाइलाकुप्पे मठ, जिसे कि नाम दोरलिंग के नाम से भी जाना जाता है, भारत के किस राज्य में स्थित है? देख सकते हो S S C C H S L के एग्जाम में पूछा गया है। तो यह जो स्थित है दोस्तों, ये स्थित है कर्नाटक राज्य में। कहाँ पर? कर्नाटक राज्य में। तो उम्मीद है सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे, और अगर वीडियो पसंद आया होगा, क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि ऐसे ही आपको daily topic wise, chapter wise MCQ की प्रैक्टिस होती रहे, ठीक है। और मैं डेली बेसिस पर subject wise, topic wise video को कवर कर रहा हूँ, तो आपको बस रेगुलर रहना है और वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, ऑल द बेस्ट।